नमस्कार, मैं Vinayak Sharma. तो जैसे कि 7 जून को NMC ने ये पब्लिक नोटिस निकाला FMGs के लिए। जी, ये नोटिस को लेके अभी फ़िलहाल बहुत कंट्रोवर्सीज और प्रोटेस्ट चल रहा है इंडिया में। तो चलिए देखते हैं एक बार इस नोटिस में है क्या और एक्चुअली कहना क्या चाहता है NMC. तो देखिए, जैसे इसमें स्टार्टिंग में इन्होंने बताया है कि this is in continuation to the circular number इतना, जो कि आ, मैंने यहाँ नीचे लिया है इसका। तो चलिए आपको पहले ये दिखाता हूँ कि वो सर्कुलर का जो है नाइन्थ मई को वो अपलोड हुआ था, नाइन्थ मई 2023 को। Conduction of internship for ForeignMedicalGraduates which pertains to the provision of supplementing online classes with offline mode as mentioned in clause 10 of point three on page 3। तो देखिए मैंने यहाँ उसको निकाल के रखा है। पॉइंट पेज 3 वाला क्लॉज एक्स को, जो पॉइंट थ्री था पेज 3 में, तो यही वाला है वो। तो इसमें क्या बोला है देखिए, ऑल FMGs, ये एक्सेप्ट ये कुछ यूक्रेन और फिलीपाइंस वाला एग्जेम्पशन था शायद, और उसके एक, आ, उसके अलावा सबको are required to complete their study from respective university institutes in offline mode. तो ऑफलाइन मोड को यहाँ एम्फेसाइज किया गया है और बोला है कि to supplement their online theory subjects, जैसे कोविड के दौरान पूरे दुनिया में ऑनलाइन हो गया था, क्योंकि पेंडेमिक पूरे दुनिया में फैलता है, तो उसके लिए सिर्फ FMGs ही नहीं, सब कुछ ऑनलाइन मोड में ही चला गया था, IMGs का भी। बाकी मैं किसी को टारगेट नहीं कर रहा हूँ, इन जनरल बोल रहा हूँ, एवरी मोड ऑफ एजुकेशन उस टाइम ऑनलाइन ही हो गया था। तो उसके बाद इसमें क्या बोला था, बोला है कि जो ऑनलाइन थ्योरी सब्जेक्ट्स और क्लासेस हैं उसको वो जो ऑनलाइन किया था उसके अगेंस्ट में, उसके अगेंस्ट में offline practical and clinical training करके उसको कॉम्पेंसेट करना पड़ेगा। उसके बाद कॉम्पेंसेट करके जो, अ, जिस कंट्री में भी, जिस कंट्री में वो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो FMG से जिस भी कंट्री में वो पढ़ रहे होते हैं, उसका जो एक, उस वहाँ का जो वैलिड मेडिकल क्वालिफिकेशन होता है वो एक्वायर करना है कि इत-, उतना मेडिकल क्वालिफिकेशन होना चाहिए कि उस कंट्री में वो रजिस्टर कर सके खुद को एज अ प्रैक्टिसिंग डॉक्टर। और ये बोला है कि the after qualifying FMG examination वो करके फिर वो जब इंडिया में वापस आएंगे तो FMG एग्जामिनेशन में अपेयर करके FMG, FMG examination को क्लियर करके उसके बाद उनको CRMI करना है, जो कि कंपलसरी रोटेटिंग MedicalInternship. तो ये हो गया कंपलसरी रोटेटिंग MedicalInternship उनको करना है एक साल के लिए in accordance with CRMI regulation 2021। तो इसके बाद भी क्या हुआ था, और एक पॉइंट निकला था उस टाइम की जो फाइनल ईयर में थे, फाइनल ईयर के बच्चों के लिए जैसे FMGs के लिए ये था कि, अम, वहाँ पे भी ऑनलाइन मोड चल रहा था, तो ऑनलाइन मोड के चलते उनका प्रैक्टिकल मिस हो गया था। तो क्योंकि प्रैक्टिकल मिस हो गया था तो उनको जो फाइनल ईयर में fifth six fourth fifth six ऐसा कुछ था, उनको इंडिया में आके टू इयर्स का INTERNSHIP, टू इयर्स का एक्चुअली INTERNSHIP नहीं, टू इयर्स में वन ईयर INTERNSHIP था जो कि सी आर एम आई के अंदर आता है, और वन ईयर का क्लर्कशिप था, वन ईयर का क्लर्कशिप उनको करना था, वहाँ क्लियरली मेंशन था। तो उसके बाद अकॉर्डिंग टू देखिए रूल क्या होता है कि सी आर एम आई में स्टाइपेंड अकॉर्डिंग टू NMC का जो ए, कुछ दिन पहले उन्होंने नोटिस निकाला था उसके अनुसार सी आर एम आई में स्टाइपेंड ज़रूरी है, कंपलसरी है, लेकिन क्लर्कशिप में नहीं था। तो चलिए उनका, उनका ये चीज़ उसी टाइम क्लियर, क्लियरिफाइड था कि वन ईयर का क्लर्कशिप, वन ईयर का INTERNSHIP, तो कुल मिला के टू साल का वो इंटर्न, टू इयर्स का INTERNSHIP टाइप का ही हो गया। लेकिन उसमें वन ईयर पेड था और वन ईयर अनपेड था। मेरे भी बहुत सारे सीनियर्स हैं, उनसे बात होता है तो वो यही बोलते हैं कि वन ईयर अभी उनको पहला साल अनपेड हुआ तो सेकेंड साल में उनको पैसा मिलेगा उसका। तो ये हो गया अभी तक का जो क्लॉज थ्री में मेंशन था, और उसके अलावा भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन जो उसके रिलेटेड था। तो देखिए अभी इन्होंने क्या बोला है, सात तारीख को, सात जून को जो नोटिस निकला है उसमें उन्होंने क्या बोला है कि it has been observed that many FMGs are maliciously obtaining compensatory certificates. इसमें देखिए many FMGs, ठीक है, are obtaining compens, are maliciously obtaining compensatory sub certificates, जिसका बाद इन्होंने यहाँ मेंशन किया था कि, अ, कॉम्पेंस, उसको कॉम्पेंसेट या सप्लीमेंट करने के लिए, ऑफलाइन मोड को सप्लीमेंट करने के लिए, जो सॉरी ऑनलाइन मोड को सप्लीमेंट करने के लिए offline practical and clinical training करना पड़ेगा, और, और उसके अगेंस्ट में जिस भी कॉलेज में उन्होंने पढ़ाई की है वो कॉलेज उनको सर्टिफिकेट देगा कि इन्होंने जो ऑनलाइन में मिस किया है उसके अगेंस्ट में कॉम्पेंसेटरी इनको हमने ऑफलाइन ट्रेनिंग करवा दी है, ठीक है। तो अभी देखिए आ, इसमें क्या लिखा है कि ऑब्टेनिंग मेलिशियसली ऑब्टेनिंग, ठीक है, तो यहाँ फेक या फिर फ्रॉड करके कुछ भी हो, हम ऐसे बोला गया है कि FMGs are maliciously obtaining compensatory certificates, ठीक है। ये कहीं हो भी सकता है, मैं नहीं कर, कहता कि नहीं हुआ होगा, लेकिन ओवरऑल हर कोई FMG तो ऐसा नहीं कर रहा होगा ना। जैसे कि देखिए मैं खुद यूक्रेन में था, तो यूक्रेन के बाद अभी देखिए मैं सेकेंड ईयर तक मैं यूक्रेन में था, जो कि मैंने एक साल सेकेंड ईयर का ऑनलाइन किया। उसके बाद थर्ड ईयर में मैं उज़्बेकिस्तान आ गया था, और उस टाइम ये रूल, ये भी एक रूल निकला था कि सेकेंड ईयर तक का आप सेकेंड ईयर तक, क्योंकि वो होता है नॉन क्लिनिकल सब्जेक्ट्स रहते हैं, तो आप उस टाइम तक ऑनलाइन आराम से कर सकते हो, उसके बाद से आपको ऑफलाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो सेकेंड ईयर तक हमने ऑनलाइन किया, उसके बाद हम आ गए यहाँ ऑफलाइन करने। तो उसके बाद भी, क्योंकि उस टाइम तो कुछ नहीं बोला था, उस टाइम बस ये बोला था कि जिसका, जिस जिसका ऑफलाइन मिस हुआ है, जैसे कि, जैसे कि क्लिनिकल मिस हुआ है ऑफलाइन में, जो फोर्थ फिफ्थ सिक्स ऐसे सीनियर ईयर्स में है, उनके लिए फिर से टू एक ईयर का क्लर्कशिप वो कॉम्पेंसेट करने के लिए उसके बाद एक ईयर का INTERNSHIP। लेकिन हमें ये बोला था कि सेकेंड ईयर तक आप ऑनलाइन कर सकते हो, उसके बाद, क्योंकि देखिए वार में हमारे हाथ में, अभी हमने भी तो जानबूझ के ये नहीं किया है, तो वार में तो वो कुछ ऑप्शंस, मतलब स्टूडेंट के हाथ में कुछ ऑप्शन ही नहीं था ना, वो तो अभी किसी के गलती के वजह से नहीं है, वो तो अभी दो कंट्रीज़ के बीच में हो गया, चलो वो भी। और कोविड जो था, कोविड तो वर्ल्ड वाइड था, तो कोविड में तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ FMGs ही ऑनलाइन क्लासेस किए हैं, सब कोई ऑनलाइन ऑनलाइन क्लासेस किए हैं। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स भी हैं जो आई एम जीज़ हैं और मेरा बहुत रेस्पेक्ट है आई एम जीज़ के लिए, उन्होंने बहुत अच्छा मार्क्स लेके अच्छा नीट यू जी में अच्छा स्कोर किया था, इसलिए उनको मिला। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनको एक दो मार्क के लिए छूट जाता है, थोड़े मार्क्स के लिए छूट जाते हैं, और ड्रॉप बार बार लेते रहना भी, चलिए वो पर्सनल चॉइस है, लेकिन उन्होंने कुछ रीज़न के चलते, ऐसा नहीं कि हर FMG नहीं पढ़ता है। मैंने देखा है बहुत FMGs यहाँ पे, अभी मैं जहाँ पढ़ रहा हूँ यहीं से एक बच्चे ने U S M L E भी क्रैक, क्रैक किया रिसेंटली। तो ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ते हैं, तो पढ़ने में सब भी पढ़ते हैं, लेकिन हर कॉलेज में ऐसे बच्चे रहते हैं कि जो नहीं पढ़ता है या पढ़ता है। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ बच्चे हर एक कॉलेज में देखने को मिलते हैं। तो इसमें और एक लाइन मेंशन है, देखिए, जो सुनने में बहुत ख़राब लग रहा है कि आ, the medical profession deals uh, with uh, precious human life, therefore the life of Indian citizens cannot be put at stake of poorly trained medical professionals. तो इसमें हमें प्रॉपरली रेफर किया गया है एज पोरली, एज देखिए मैं इसको हाईलाइट करता हूँ कि पोरली ट्रेन्ड मेडिकल प्रोफेशनल्स, हमें ये बोला गया है कि पोरली ट्रेन्ड मेडिकल प्रोफेशनल्स, हमें ये डायरेक्टली टैग किया गया है। तो देखिए एक तो चीज़ है, जब भी हम FMG के लिए आते हैं बाहर तो उसमें NMC का वो प्रॉपर परमिटेड कोर्स है, इसलिए हम आ पा रहे हैं। और हमारा भी एम यही है कि यहाँ आके हमें जब अपना कोर्स हम कंप्लीट करें जैसे तैसे बाहर, क्योंकि इंडिया का प्राइवेट का फ़ीस अफोर्ड कर पाना हमारे लिए थोड़ा दिक्कत हो, मतलब थोड़ा क्या वो पॉसिबल नहीं था, तो इसके चलते और हमें ये करना था तो हम बाहर आ गए। तो और यहाँ से हम जाके अभी FMG एग्ज़ाम भी दे रहे हैं, तो उसका मतलब भी यही है ना कि FMG एग्ज़ाम लेने का मतलब भी, मेरा सिंपल क्वेश्चन यही है कि FMG एग्ज़ाम लेने का मतलब ही यही है कि आप आ, उस लेवल पे जो आई एम जीज़ के लेवल पे एक एग्ज-, आप एग्ज़ाम ले रहे हो, उसके बेसिस पे आप एक FMG को वैलिडेशन दे रहे हो, वैलिडेशन दे रहे हो कि वो फर्दर इंडिया में प्रैक्टिस करने के, मतलब INTERNSHIP करने के लायक है, उसके बाद जाके वो प्रैक्टिस करेगा। तो देखिए मेरा बात यही है कि FMG एग्ज़ाम भी तो हम हटाने को तो नहीं कह रहे हैं, वो भी एग्ज़ाम हमें, FMG एग्ज़ाम भी तो देना है हमें जाके। तो उस एग्ज़ाम को भी इंडियन NMC या फिर पहले MCI जो था उसने मतलब FMG एग्ज़ाम को प्लेस किया था या फिर बनाया था FMGs के एडुकेशन को टेस्ट करने के लिए, उनकी नॉलेज कितनी है वो टेस्ट करने के लिए। उसके बाद आया नेक्स्ट का बाद, नेक्स्ट भी अभी पता नहीं कब से होने वाला है क्या वो हमें पता नहीं है, लेकिन वो एग्ज़ाम आएगा तो भी चलो जब आएगा तब का देखा जाएगा, तब भी FMGs को वो FMG एग्ज़ाम हटा करके IMG प्लस FMG सबको नेक्स्ट देना है। चलिए ये अलग टॉपिक हो गया, लेकिन मेरा कहने का मतलब यही है कि ये जो एग्ज़ाम्स हैं इनको बनाया गया मोटिव ही यही है कि FMGs को वैलिडेशन मिल सके कि उनका नॉलेज सफिशेंट है कि वो इंडिया में फर्दर प्रैक्टिस कर पाए। चलिए तो उसके बाद पुअरली ट्रेन मेडिकल प्रोफेशनल्स का ऐसा टैग लगा देना, और ये क्या बोला गया है इसमें देखिए कि मेलिशियसली जो हम सर्टिफिकेट ऑब्टेन करते हैं compensatory certificate from our parent universities for the online classes carried by them, तो आपको कैसे पता लगेगा कि वो मेलिशियसली था मेलिशियसली नहीं था? ये तो कोई मतलब डायरेक्टली ऐसा वो कर देना मेरे हिसाब से तो अच्छा नहीं है। एक पूरे पूरे मतलब सेक्शन ऑफ स्टूडेंट्स FMG बहुत बच्चे हैं तो उनको, और ऐसा नहीं है कि हर बच्चे को आप ख़राब नहीं कह सकते हो, और कोई भी ख़राब नहीं है एक्चुअली बोला जाए तो। और देखिए इंडियन IMGs में भी मेरे बहुत सारे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में दोस्त हैं, वो भी खुद बोलते हैं कि खुद ही पढ़ना पड़ता है प्रेप लेडर मैरो वगैरह ये सबसे। तो मैं कोई किसी को ऐसा पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ, बस ये कहना चाहता हूँ कि हर कॉलेज हर बच्चा अच्छा नहीं होता है, तो वैसे ही हर FMG ख़राब भी नहीं होता है। तो आ गया, तो इसमें क्या बोला है, हैज़ डिसाइडेड हेंसफोर्थ कि certificate regarding the compensation supplementation of online theory subjects classes with offline practical and clinical training shall not be accepted. So जो ये कॉम्पेंसेशन सर्टिफिकेट जो ऑनलाइन इन्होंने ही जो रूल निकाला था, इन्हों इनका ये रूल था, देखिए ये वाला जो इन्होंने अभी डिनाई किया है, तो ये रूल इसी में यही बोला गया है कि ऑफलाइन मोड को ऑनलाइन मोड को सप्लीमेंट करने के लिए ऑफलाइन मोड में इनको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, जिसके बेसिस पे जो पेरेंट यूनिवर्सिटी है वो आ, एक सर्टिफिकेट देगी और प्लस अपने जिस कंट्री में है वहाँ के रजिस्ट्रेशन के लिए वो क्वाली मेडिकल क्वालिफिकेशन वैलिड होना चाहिए। तो देखिए अभी वही चीज़ जो कॉम्पेंसेशन सप्लीमेंटेशन जो इन्होंने बोला है कॉम्पेंसेटरी सर्टिफिकेट को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो देखिए मेरा कहना यही है कि जैसे देखिए कोई नया रूल आता है ना, तो FMGs के ऊपर पता नहीं क्यों इतना टारगेट किया जा रहा है FMGs के ऊपर कि एक के बाद एक, एक के बाद एक रूल निकाला जा रहा है, और जिस डेट पे रूल निकल रहा है उन्हीं के ऊपर जो अभी फ़िलहाल पढ़ रहे हैं उनके ऊपर भी अप्लाई हो रहा है। तो ऐसा होना चाहिए ना कि अगर कोई नया रूल निकल रहा है तो ऐसा हो कि वो जो अब एडमिशन लेंगे उनके ऊपर वो अप्लाई होगा, तब जाके वो सोच समझ के एडमिशन ले सकेंगे ना कि अब अब्रॉड जाना है कि नहीं है पढ़ाई करने, क्योंकि ये ये रूल हमारे ऊपर है। आप ऑलरेडी NMC का परमिशन लेके हम आ रहे हैं बाहर, मतलब गवर्नमेंट का तो हम लोग पूरा परमिशन के साथ ही आ रहे हैं ना, क्योंकि ये अलाउड है इंडिया में बाहर आके पढ़ाई करके फिर जाके आपको एग्ज़ाम देना है, फिर आप इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हो। तो उसके बाद अगर हम लोग कुछ सोच के आ रहे हैं बाहर, फिर बीच में ऐसा नया रूल इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, तो बीच वाले को तो फिर हम तो मतलब ना इधर के ना उधर के रह गए ना, क्योंकि हमें अगर हमें वो रूल पहले से पता ही नहीं था जब हम एडमिशन लिए, तो जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रूल्स है उसके ऊपर जो एडमिशन हो गया हो गया, उसके बाद अब नया रूल ला। चलिए मैं समझता हूँ कि ये जो ऑनलाइन हुआ, ऑनलाइन के बाद ऑनलाइन एडमिशन के बाद ही हुआ है ऑब्वियसली, तो ये रूल आया, लेकिन उन्होंने खुद बोला है ना कि ये कॉम्पेंसेटरी, और को-, ऐसा नहीं था कि सिर्फ FMGs ने ऑनलाइन किया, मैं बार-बार यही चीज़ रिपीट कर, कर रहा हूँ। तो हर किसी का ऑनलाइन में प्रैक्टिकल मिस हुआ है, तो चलिए ठीक है, तो प्रैक्टिकल अगर मिस हुआ है सब है, तो सबका अगर मिस हुआ है तो मेरा कहना यही है कि ये मतलब नए नए रूल्स ऐसा सडनली और मेलिशियसली ऑब्टेनिंग, ये गलत चीज़ है ना कि आप सडनली किसी पे भी ऐसा मतलब ब्लेम डाल रहे हो कि, अ, मेलिशियसली ऑब्टेन कर रहे हैं। और ये पूरे मतलब मैनी FMGs, मान चलो मैं मान लेता हूँ कि ऑल FMGs नहीं बोला है, तो फिर अगर ऑल FMGs नहीं बोला है तो ऑल FMGs के रूल क्यों अप्लाई हो रहा है? कैसे मतलब इतना, उम, श्योरली आप किसी को ऐसा बोल सकते हो? अभी पता नहीं, प्रोटेस्ट तो चल रहा है इंडिया में हर जगह। अब होपफुली हम प्रे करते हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी बोला है कि आ, सब कुछ मिला करके एक हमारे फेवर में एक निकले, जो भी नया नोटिस निकलेगा। लेकिन देखिए, मैं किसी को रेस्पेक्ट डिसरेस्पेक्ट या गवर्नमेंट को ऐसा कुछ ऐसा नहीं है, मेरा हर एक के लिए मेरा रेस्पेक्ट है, हर स्टूडेंट, हर IMG, FMG, जितने MedicalStudents हैं सबके लिए। लेकिन मेरा कहना यही है कि सडनली ऐसा रूल निकाल देना और सडनली इम्प्लीमेंट कर देना, तो ये तो मतलब, तो और वो भी प्रॉपर मेंशन नहीं है। जैसे ये कि यहाँ देखिए ये क्या बोला है कि FMGs who have attended their classes online for any duration, any duration online, तो ये तो गलत हो गया ना, क्योंकि देखो हमारा सेकेंड ईयर तक यूक्रेन में कुछ ऑनलाइन था ही नहीं, क्लिनिकल था ही नहीं, तो हमारा कुछ मिस हुआ ही नहीं है वैसा क्लिनिकल, क्योंकि प्री प्री क्लिनिकल सब्जेक्ट्स चलते हैं। तो प्री क्लिनिकल सब्जेक्ट्स में अगर हम एबसेंट किए, ऑनलाइन किए हैं, तो उस टाइम वही रूल खुद NMC ने बोला था कि आप ऑनलाइन कर सकते हो जब तक आपका क्लिनिकल नहीं है। और ये वन टाइम एग्जेम्पशन ये भी दिया था कि आप कोई भी आ, मतलब थर्ड, आप फोर्थ ईयर में हो, फिफ्थ ईयर में हो, आप ऑनलाइन करो, बाद में उसका एक साल का क्लर्कशिप, एक साल का वो CRMI वो बोला था। चलो वो फाइनल ईयर्स के लिए हो गया, पूरा पूरा जो भी कंफ्यूजन था, सीन था, वो क्लियर हो गया था। अब फिर से सडनली एक during their course of completion are required to qualify for FMG examination and are subsequently undergo a compulsory rotating MedicalInternship for a period of two slash three years. तो किस बेसिस पे ये टू थ्री इयर्स डिसाइड किया जाएगा? And plus a schedule of twelve months to be repeated as mentioned in the circular dated nine five two thousand twenty three. तो ये जो नाइन मई को जो निकला था ये कि जो फाइनल ईयर में है फाइनल ईयर वालों को जो एक ट्वेल्व मंथ्स का क्लर्कशिप और ट्वेल्व मंथ्स का INTERNSHIP वाला, वो वो यही बोला गया है। एंड uh, ये क्या बोला है, and as per the public notice uploaded on seven December two thousand twenty three. तो ये क्या बोला है, this public notice is affected from the date of publication. तो डेट ऑफ पब्लिकेशन है सेवेंथ जून। तो देखिए सेवन जून, और इसमें इतना कन्फ्यूजन होता है। देखिए ऑनलाइन तो कब का था वो, 2020 की बात है, 2020 की बात है, और 2021 भी चलो चला था, और अब चल रहा है 2024 का, 2024 का जून। और बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्हों जो कि तब कोविड के बाद ऑनलाइन क्लियर करके FMGs ही हैं हमारे, जिन्होंने क्लियर करके INTERNSHIP कंप्लीट करके अभी वो जॉब भी कर रहे हैं। तो कब का ये ख़त्म हो गया, सब कुछ हो गया, और अब इतने सालों बाद सडनली ये नया निकल रहा है कि तो ऑलरेडी अभी छः साल का कोर्स हमारा, छः साल के कोर्स के बाद फिर इंडिया में जाके अगर FMGs के लिए मिनिमम सिक्स मंथ्स का गैप तो पड़ ही जाता है, क्योंकि जब हम ग्रेजुएट होते हैं इंस्टेंटली जाके हमें FMG का एग्ज़ाम नहीं मिलता है। एक जून होता है जून सिटिंग, और एक होता है दिसंबर। तो जैसे हम जाके मिनिमम मान लीजिए विद इन सिक्स मंथ्स हमने प्रिपरेशन किया उसका, और जा क्योंकि हमें यहाँ अपना स्टेट एग्ज़ाम भी देना होता है फाइनल ईयर में, तो वो सब क्लियर करके जाके हमने FMG का एग्ज़ाम छः मंथ का, छः महीने का पढ़ाई किया और हमने एक बार में FMG का एग्ज़ाम निकाल भी लिया। तो FMG का एग्ज़ाम निकाल करके फिर हमें सिक्स पॉइंट फाइव फाइव ईयर्स हो गया। और जो यहाँ आते हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे सब फ्रेशर्स ही नहीं आते हैं, बहुत सारे ड्रॉपर्स भी होते हैं। इतने सब कुछ के बाद भी, और फिर से रूल निकला ये भी था कि टेन इयर्स के अंडर कंप्लीट भी करना है, फिर टेन इयर्स के अंडर, मतलब इतना, मतलब बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग है ना ये सब चीज़। और इतना स्ट्रेस नहीं देना चाहिए बच्चों के ऊपर कि मतलब आप ये करो, वो भी कर लो, आप ये भी कर लो, मतलब ठीक नहीं है ये चीज़। और बस let's hope for the best अभी, uh, क्योंकि सब बड़े-बड़े एडुकेटेड लोग ही हैं NMC में भी, सब बॉडीज़ में, तो लेट्स होप कि वो सब भी समझेंगे, सब uh, हमारे मतलब ये जो प्रॉब्लम हो रहा है हमको, इसको समझेंगे और हमारे फेवर में कुछ अच्छा डिसीजन आएगा। तो let's hope for the best and let's request everyone कि uh, ये हमारे फेवर में ही आए जो भी डिसीजन आएगा। एंड uh, चलिए थैंक यू, और मिलते हैं नए अगर कुछ जो भी अपडेट आता है उस अपडेट के साथ।
माय डियर फ्रेंड्स, कल NMC ने एक और सर्कुलर निकाल दिया INTERNSHIP ड्यूरेशन को लेके कि ForeignMedicalGraduates कितने साल INTERNSHIP और करेंगे। तो इस बड़े दुख से कहना पड़ रहा है, अगर एक देश के नागरिकों ने कभी सफर किया है उसका सबसे बड़ा कारण ये रहा है कि सिस्टम में बैठे हुए लोग एक सिस्टमैटिक कंटिन्यूअस बायस लेके चलते हैं एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के अगेंस्ट। और ऐसा कहने में किसी को कोई हिचक नहीं है, चाहे वो आईएमजी हो, चाहे वो FMG हो, चाहे कोई भी हो, और वो फील कर सकता है जेन्युइनली ये पेन एक ForeignMedicalGraduate की कि गलती क्या है। अगर आपसे परमिशन लेके वो बाहर गया था तो क्या आप उस डिसीजन का हिस्सा नहीं हो? अगर कोविड आया तो क्या एक पर्टिकुलर स्टूडेंट ग्रुप की उसमें गलती थी क्या?
हम शायद भूल रहे हैं इस बात को कि ऐसा नहीं कि सारे कि सारे स्टूडेंट एक जैसे होते हैं। ये बिल्कुल मिथ है, ये रॉन्ग कॉन्सेप्ट है कि सारे फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स नहीं पढ़ते। मैं 12 साल से जुड़ा हुआ हूं और बहुत सारे कॉलेजेस यूनिवर्सिटी में जाके देखा है, हर प्रकार के बच्चे हर जगह होते हैं। क्या हम इस बात की गारंटी दे सकते हैं कि इंडिया में पढ़ने वाले सारे मेडिकल कॉलेज में सारे बच्चे एक जैसे हैं? मैं भी आईएमजी हूं, मैं भी जानता हूं एक डेढ़ सौ दो सौ क्लास में हर तरह का बच्चा होता है, कुछ पढ़ने वाले, कुछ कम पढ़ने वाले। ऐसे ही बाहर पढ़ने वाले बच्चों में भी उस तरह के डेफिनेटली ग्रुप होते हैं, उसमें दो राय नहीं है। लेकिन एक कम्युनिटी को लेबल कर देना और उसको उस वजह से रोज कोई ना कोई नए सर्कुलर से हेरासमेंट फेस करने का रीजन मिलना, क्या ये सिस्टमैटिक फेलियर नहीं है? क्या सब देश के नागरिक नहीं है जो सफर कर रहे हैं और जो डिसीजन ले रहे हैं वो भी तो नागरिक है। सिस्टम ने उनको एक मौका दिया है कि वो एक ऑर्गेनाइजेशन में एक मैनेजरियल पोस्ट पे हैं जिसमें they have to ensure certain things. Medical care का लेवल कम हो ऐसा कोई भी नहीं चाहेगा। हमारे पेरेंट्स भी, हम भी कभी डॉक्टर बन जाए, हम भी चाहेंगे डॉक्टर सक्षम होना चाहिए, पर बिना असेस किए उनको INTERNSHIP तो अलाउ नहीं कर रहे। एक अच्छा खासा लेवल का एग्जाम क्लियर किया बच्चों ने, जो लास्ट कुछ एग्जाम हुए हैं क्लिनिकल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन के साथ पास किया पेपर, उसके बाद INTERNSHIP के टाइम पे फिर ऐसा भेदभाव क्यों? अगर कोई भी इंसान इस बात को जेन्युइनली सोचे, बायस के बिना सोचे, तो ये गलत हो रहा है। प्लीज अंडरस्टैंड दिस। ऐसे सिर्फ वो बच्चे नहीं, उनके पीछे जो परिवार है, जो मां बाप है, जिन्होंने पैसे इकट्ठे करके, कुछ बेच के, कुछ लोन लेके पैसे जुटाए और फिर उनको भेजा कि जब ये बच्चे आएंगे पढ़ के डॉक्टर बन के तो पैसे कमाएंगे, तो उनके ओल्ड एज में सहारा बनेंगे। दो तीन साल INTERNSHIP करते रहना क्या आसान काम है? कौन दे रहा है स्टाइपेंड INTERNSHIP में FMG स्टूडेंट्स को? कौन दे रहा है? कोई स्टेट छोटा मोटा कोई टोकन अमाउंट दे रहे होंगे, लेकिन तीन साल बिना पैसे के काम करना, I think gross injustice. It's actually you know to be reconsidered. अगर कोई भी इस समय ये बात सुन रहा है, please tag it to those people who are decision makers. But let's not forget we all are equal citizen of this country. And अगर कहीं व्यवस्था में गलती हो रही है तो उसको सुधारने की जरूरत है, एक बायस को खत्म करने की जरूरत है, वरना ये बायस सिर्फ उन स्टूडेंट्स को नहीं, उन फैमिलीज को भी बहुत ज्यादा हर्ट कर रहा है। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज इस आवाज को जो अब नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनने वाले हैं या जो आपके एरिया के एमपी जीते हैं, जो भी आपके एरिया के एमएलएज हैं, please tag them, tweet them, send it to them and understand on the base of merit. Actually हम कोई, we are not asking for a favour for, for the community of ForeignMedicalGraduates, ऐसा नहीं मान रहे, ऐसा नहीं मांग रहे बिल्कुल भी। Please assess it on the base of merit. क्या ये सही डिसीजन है?